सब्सक्राइब करें और देखें एक दिल देहला देने वाली होरर स्टोरी बिना घबराए बेल आइकोन प्रेस करना ना भुलें डॉक्टर साब कुछ महिनों से मेरे पीट का दर्द बहुत बढ़ गया है पता नहीं चल रहा ऐसा क्यों हो रहा है आपने जो दवाया दी थी वो मैं ले तो रहा हूँ लेकिन कुछ असर नहीं हो रहा है अचनक से पीट में बहुत दर्द शुरू हो जाता है रमेश स्ट्रेस की वज़े से तुम्हारा दर ठीक नहीं हो रहा है तुम अब भी उसी सद्मे में हो तुम्हें सब कुछ भुला कर अब कपील के बारे में सोचना होगा कपील का भविशा अब तुम पर निर्भर करता है अगर तुम ही हिम्मत हार गए तो कैसे चलेगा डॉक्टर शायद आप ठीक कह रहें कपील की चिंता ही मेरे स्ट्रेस का कारण है लेकिन कपील अभी बहुत बदल गया है पहली की तरह अब वो बिल्कुल हस्ता खेलता नहीं चुपचाप सा रहने लगा है पढ़ाई तो मन लगा कर करता है स्कूल भी वक्ते जाता है खाना वक्त सबसे बड़ा मरहम है रमेश उसे थोड़ा वक्त दो वो धीरे धीरे सब भुला कर फिर से पहले जैसा हो जाएगा भगवान पे भरोसा रखो वो सब ठीक कर देंगे ये मैं कुछ दवाया लिखके दे रहा हूँ इससे तुम्हेरा हत मिलेगी शुक्रिया डॉक्टर होशयार बच्चा था स्कूल में स्पोर्ट्स में सभी में होशयार होने के साथ ही वो बहुत समझदार भी था लेकिन कपिल के इसी सोभाव के कारन उसके पिता रमेश को उसका ये बिहेवियर दिन बदिन अजिब सा लगने लगा था और वो इसलिए क्योंकि हाल ही में कपि पता से कभी जिक्रत तक नहीं किया कि मा कहां है। जब वो स्कूल से घर आता तो अपना होमवर्ग करता और खाना खा के सो जाता। दूसरे दिन सुभव उठकर खुद स्कूल के लिए तयार भी हो जाता। और स्कूल चला जाता। कुछ दिन ऐसे ही होता रहा। लेकिन एक दिन रमेश से रहा नहीं गया और उसने कपिल से पूछा। बेटा कपिल मैं तुमसे कुछ पूछना चाता हूँ। बोलो पापा। लेकिन तभी रमेश की पीठ में फिर से बहुत तेज़ दर्द होने लगता है। कपिल पूछता है। पापा क्या आप ठीक है। हाँ बेटा मैं ठीक हूँ। अब तो मुझे आदत सी हो चुकी है इस पीठ दर्द की। काम की वज़े से होता होगा शाय। वो सब छोड़ो। मैं तुमसे ये पूछना चाहता था कि तुम्हें मा की याद नहीं आती। क्या तुम्हें मा घर में ना होने का एहसास भी नहीं होता। हाँ जब मा काम पर जाती थी तब कभी-कभी अकिलापन महसूस होता था। क्योंकि बहुत बार तो वो शाम को भी जाया करती थी ना। लेकिन अब तो ऐसा नहीं होता मतलब अब तो वो हमेशा घर पे ही होती है लेकिन पापा मुझे एक बात समझ में नहीं आ रही मा हमेशा आपकी पीट पर क्यों बेटी होती है इससे तो आपके पीट का दर्द और बढ़ जाएगा न ये सुनते ही रमेश के होश उड़ जाते हैं उसके पसी ने छूटने लगते हैं डरते हुए वो पीछे पलट कर आईने में देखता है ये कहानी आपको अच्छे लगी हो तो हमें सब्सक्राइब करें हमारा इंस्टाग्राम और फेस्बुक पेज जरूर फॉलो करें अगर आपके पास ऐसे ही कोई कहानी हो तो हमें कमेंट बॉक्स में भेजें हम कोशिश करेंगे कि अगली अनिमेटेड स्टोरी आपकी होगी